Hello everyone, welcome to our channel Naukri finders. मैं हूं आराध्य साक्षी के साथ। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और इम्पोर्टेंट भी होने वाला है उन लोगों के लिए जो लोग घर बैठे कमाना चाहते हैं और non technical jobs चाहते हैं। यहाँ पे आप घर बैठे थाउजेंड से two thousand rupees per day तक कमा सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं आज की वैकेंसी। यहाँ पे वेरियस jobs अवेलेबल है और अलग-अलग टाइप्स की जॉब अवेलेबल है। तो अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे Instagram हैंडल को भी फॉलो कर दीजिए जिसका नाम है Naukri Finders. तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की वैकेंसी आ रही है audiobee की तरफ से। आपको यहाँ अप्लाई करने के लिए बस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी गई है उस पर क्लिक करना है और आपको सीधा ये पेज खुलेगा। आपको यहाँ पे वेरियस jobs दिखेंगे जैसे कि transcription, segmentation, voice recording and translation. आप किसी भी लैंग्वेज में किसी भी स्टेट में क्यों ना होते हो, अगर आपकी लोकल लैंग्वेज जो है यहाँ पे अवेलेबल है तो आप उसका ट्रांसलेशन दूसरे लैंग्वेज में कर सकते हो। तो ये ऐसी जॉब अपॉर्चुनिटी है, आप इस देश में कहीं से भी हो और आपके पास लैपटॉप है तो आप ये जॉब बिंदास कर सकते हो। तो यहाँ पे वाई audiobee, तो उसके बारे में बताया है, ये फ्रीलांसर की अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे Audiobee provides easy and flexible working ways for new generation. तो ये कैसे वर्क करते हैं पहले वो बता देता हूँ मैं आपको कि यहाँ पे मल्टीपल जॉब टाइप्स है जैसे कि segmentation, annotation, transcription, translation and voice recording. मैंने आपको बता दिया। Work from anywhere any time, आप कभी भी वर्क कर सकते हो, इसकी कोई ये नहीं है, आपका कोई शेड्यूल नहीं रहेगा, आप जब भी वर्क चाहे तब वर्क कर सकते हो, बस आपके लिए इंटरनेट कनेक्शन चाहिए आपके घर में। फिर उसके बाद आप ये देख सकते हो get paid on time every time. आपको पेमेंट जो है वो एवरी टाइम जैसे जैसे आपने प्रोजेक्ट कंप्लीट किए आपको पेमेंट मिलते रहेंगे और वो पेमेंट जो है वो पेपाल के थ्रू होंगे। पेपाल एक बहुत ही ट्रस्टेड एंड जेन्युइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे फॉरेन करेंसीज़ को इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करके भी मिलता है और ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है। तो आपको ये प्ले स्टोर में अवेलेबल मिल जाएगा। तो gain experience and earn more. तो as you are gaining the experience on our platform, higher paying jobs will be also available. तो आपको एक सीनियर की पोस्ट मिल जाएंगी। उसके बाद बात करते हैं कि ऑडियो ट्रांसक्रिप्शन। तो यहाँ पे ऑडियो ट्रांसक्रिप्शन मतलब क्या होता है कि transcribe speech into text for a wide range of industries. मतलब आपको कुछ ऑडियो रिकॉर्डिंग मिलेगी, उसको आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में लिख के बताना है, मतलब टाइप करके बताना इन द सेंस. फिर उसके बाद आता है record phrases in various language to train speech tech, ये वॉइस रिकॉर्डिंग है। तो आपको वेरियस लैंग्वेजेस में अगर आपको कौन सी भी लैंग्वेज आती है तो आप देख सकते हो और उस पर स्पीच ट्रेन कर सकते हो मतलब। तो उसके बाद आता है ट्रांसलेशन, आपको ट्रांसलेट करना पड़ेगा फॉर मल्टीपल अदर लैंग्वेजेस। अगर आपकी सोर्स लैंग्वेज दी गई है और उसको अदर मल्टीपल लैंग्वेज में आपको ट्रांसलेट करना पड़ेगा। उसके बाद आता है segmentation and annotation. Segment and annotate आपको करना पड़ेगा स्पीच डेटा को। कैसे वर्क करता है ये भी जान लेते हैं। अब कुछ नहीं करना है आपको, बस रजिस्टर करना है, साइन अप करना है। यहाँ पे साइन अप करने के बाद एक तो ये फ्री है, मैं आपको बता दूँ कि आपको एक रुपया भी नहीं देना है यहाँ पे, टोटली फ्री है। और उसके बाद टेस्टिंग होगी आपकी, तो you will be tested on your job related skills. तो आपकी टेस्टिंग होगी यहाँ पे, आपको एग्ज़ाम देनी पड़ेगी। मैं आपको आगे में बताऊंगा कि एग्ज़ाम का क्या सीन रहता है, उसकी डिटेल्स आपको आगे में मिलेगी। फिर उसके बाद ट्रेनिंग रहेगी आपकी, तो इतनी बड़ी कंपनी है तो ऑब्वियसली ट्रेनिंग तो रहेगी। Finish training courses to qualify for paid task. फिर उसके बाद working, begin working from home on available projects. आप घर बैठे प्रोजेक्ट्स पे वर्क कर सकते हो। उसके बाद payment, get payment directly in your PayPal और पायोनियर अकाउंट, तो ये बात आप देख सकते हो। उसके बाद ये देख सकते हो आप कि किन किन लोगों के थॉट्स है उसके रिलेटेड, और दैट्स इट, आप इतना देख सकते हैं। उसके <clears throat> उसके लिए आपको ये करना पड़ेगा कि अप्लाई करने के लिए यहाँ पे बिकम अ फ्रीलांसर आपको दिख रहा होगा सबसे टॉप पे, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से पेज खुलेगा। तो यहाँ पे आपको दिया है कि become a freelancer with Audiobee, work from the comfort of home आपको दिया गया है। Become your own boss and enjoy the freedom and flexibility. फिर choose from variety of task, यहाँ पे बहुत सारे टास्क रहेंगी, उसमें से आपको चूज़ करना है कि आपको क्या करना है, और gain experience and earn more. तो साइन अप करने के लिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आपको अपना नाम डालना है और ईमेल एड्रेस डालना है, आपकी नेटिव लैंग्वेज क्या है वो डालना है। नेटिव लैंग्वेज डालने के बाद आपको, आपको सिलेक्ट जॉब टाइप डालना है कि आपको किस डायरेक्शन में चाहिए, मतलब वॉइस रिकॉर्डिंग में चाहिए, ट्रांसक्रिप्शन में चाहिए और, और भी जो अवेलेबल हो। फिर आपको पासवर्ड डालना है और कंफर्म पासवर्ड करके साइन अप करना है। That's it.
हाँ तो मेरा यहाँ पे अकाउंट ऑलरेडी था, इसलिए मैंने लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से पेज खुलेगा। मैंने ट्रांसक्रिप्शन लिया है तो ट्रांसक्रिप्शन का डेटा दिया है आपको कि क्या करना पड़ेगा। तो इसमें लिखा है कि welcome to audio bee, obviously you will need to take two short quizzes and two audio test before you can start the earning. आपको यहाँ पर दो शॉर्ट क्विजेस देने हैं, दो ऑडियो टेस्ट भी देने हैं अगर आपको स्टार्ट करना है। You can apply for the multiple languages but to be approved you need to pass the quizzes and audio test for each of them as well. तो आप जितने भी लैंग्वेज के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए आपको quizzes and audio test clear करने पड़ेंगे। तो इन्होंने कुछ रूल्स दिया है कि make sure that you understand the logic behind the guidelines. अगर ये इंस्ट्रक्शंस के बारे में सो एंड सो दिया हुआ है, making sure that the clearly understand advance what will be you doing. तो please make sure the read and follow the instruction carefully, ये बताया है। और यहाँ पर डेटा दिया है इन्होंने कि so be careful after you pass the test you can take the quizzes, so once you complete the quiz you can expect one of the three result. तो यहाँ पे देखो, अगर आप इफ़ यू स्कोर 80% और higher on both the quizzes, वो आपको मेल सेंड करेंगे regarding the details and how you work and earn. अगर ये आप 80% के ऊपर स्कोर आता है क्विजेज में आपका तो ही। उसके बाद अगर आप 50 टू 80% के बीच में स्कोर आता है आपका, तो you will have failed the quiz but you can redo it, मतलब आप फिर से टेस्ट दे सकते हो क्विजेस की। If you score between 70 to 80% on your second attempt, you are allowed to final attempt where you must score 80% and above. Basically इनको 80% एंड अबव ही चाहिए। और if you score below 50% you will immediately fail and disqualified from accepting the transcription project from this language. तो इन्होंने बताया है कि आपको 3 बार आपको चांस मिलेगा, ऐसा नहीं कि आपको बस एक ही बार मिला और हो गया, आपको 3 बार चांस मिलेगा। बहुत ही जस्टिस कर रहे हैं आपके ऊपर। और ये आपका कुछ ये रहेगा कि आप कैसे करोगे इसके ऊपर, तो आप देख सकते हो। तो बस आपके ऊपर अभी नेक्स्ट क्लिक करना है आपको। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से पेज खुलेगा। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज ली थी as a my local language, तो यहाँ पे गाइडलाइंस दी हुई है आपको कि M C Q one, M C Q two, system and language, और फिर यहाँ पे एम सी क्यू लेवल 1 के नीचे लिखा है take quiz, same for M C Q level 2, और सिंगल ऑडियो टेस्ट भी दिया हुआ है। और इस तरह से आपका रहेगा। आप यहाँ पे अगर टेक क्विज के ऊपर अगर क्लिक करते हो तो आपको क्विज़ खुल जाएगी, बस आपको वो क्विज़ सॉल्व करना है, दैट्स इट। तो मैं क्विज़ वन पे अगर क्लिक करता हूँ तो कुछ इस तरह से पेज खुलेगा मेरा। अगर यहाँ पे लिखा है you must complete this quiz within twenty five minutes और यहाँ पे गाइडलाइंस दिया है। तो गाइडलाइंस कुछ इस प्रकार है कि do not com do not use commas in sentence that consist only of greeting and on address. If greeting occurs at the beginning of a sentence or fragment, place a comma after the greeting. ये सारी चीज़ें दी हुई है, जैसे करेक्ट करके नमस्ते विनोद। तो और यहाँ पे ऐसा दिया है कि सेकंड इसमें दिया है कि cardinals and ordinals from zero to nine are written with the letters. तो ये सारी चीज़ें दी हुई है यहाँ पे, तो आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। If a large number consist of only a number followed by हज़ार, लाख, करोड़ ऐसे कुछ टाइप से दिया हो तो आप या इस प्रकार लिखेंगे करके ये सारी चीज़ें दी गई हुई है। तो बस, और यहाँ पे फॉर्मेट भी दिया हुआ है कि कैसे प्रॉपर नेम्स लिखना चाहिए, सारी चीज़ें आपको दी गई हुई है, पीडीएफ ही इन्होंने दी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये सारी चीज़ें इसमें दी गई है। मैं तो आपको क्विज़ दिखा नहीं सकता हूँ फ़िलहाल क्योंकि यहाँ पे इश्यू हो जाएगा, तो उसकी वजह से बस यहीं तक रुकते हैं अपन। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपको कुछ भी इश्यूज़ आते हैं regarding anything, you can comment us और you can messages on Instagram. और हमारा Instagram हैंडल का नाम है Naukri Finders. Thank you, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। और अगर कुछ भी क्वेरीज रहती है तो प्लीज़ हमें कमेंट कर दीजिए। Thank you and have a nice day.